तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपका google adsense अकाउंट को ओपन करना है और उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कि वेरीफाई your billing address, ठीक है। तो ऊपर में एक जो टॉपअप्स आते रहते हैं यहाँ पर, जैसे कि your payment are correctly on hold because you have not verify your address. तो हमने तीन बार यहाँ पर जो कि ये रिक्वेस्ट कर दिया था। तो देख सकते हैं जैसे कि मैं वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ तो सेंड पिंग पे यहाँ पर वी कांट यहाँ पर लिख के आ गया कि we can't resend your pin at this time, ठीक है। तो हमने तीन बार जब रिक्वेस्ट कर दिया था तो तीन बार ही हमारा जो पिन है यहाँ पर नहीं आ, नहीं आ पाया। तो कैसे वेरीफाई करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो है आप, आप ऊपर में आप देख सकते हैं जैसे कि लर्न मोड पे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर लोगे तो कुछ प्रोसेस है, तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है। देख सकते हैं। तो इसके बाद थोड़ा सा नीचे आ जाना है, बहुत सारे कुछ यहाँ पर लिख कर होगा, लेकिन आपको कुछ भी नहीं करना है। लेकिन ये जो लास्ट का जो ऑप्शन है having problems with your pin, ठीक है, तो हमको कुछ प्रॉब्लम्स आ रहा है, तो इसलिए जो सेकंड का जो ऑप्शन है इस पर आपको चूज़ करना है, कुछ भी नहीं करना है, ये जो सेकंड का ऑप्शन है इसको चूज़ करना है, ठीक है। पिन ट्रूबूस्टर जो जो है इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो कुछ आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस होगा, तो उसका आंसर करना होगा। तो यहाँ पर ऐसे कर रहा है कि if you are YouTube partner, अगर आप यूट्यूब पार्टनर पे हो तो आपने जो कि साइन इन भी किया होगा, कुछ ऐसा पूछ रहा है, तो हम लोग हाँ यस कर देते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। तो कंटिन्यू करने के बाद ये जो नीचे में फिर से दो ऑप्शंस होगा कि आपने अभी तक पिंक पाया है या नहीं। तो हम लोग जो सेकंड का जो ऑप्शन है no I have not receive my pin, ठीक है, यहाँ पर हम लोग नो पे कर देते हैं। उसके बाद कंटिन्यू पे, ठीक है। जैसे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कुछ आपका एक ऐसा ऑप्शन होगा जो कि कंटेक्ट फॉर्म करके, तो हमको एक एक फॉर्म फिलअप करना है। तो आपको समझाऊंगा कि फॉर्म कैसे फिलअप करना है, तो आपको बहुत ध्यान से देखना है। सबसे पहले आपका अपना नाम डालना है, तो अपना जो भी नाम है वही डाल दीजिए, ठीक है। तो मैंने अपना नाम डाल दिया। तो अपना मेरा ये जो डिफ़ॉल्ट यहाँ पर जो जीमेल अकाउंट हुआ यहाँ पर आ गया है। और नीचे में जो है your AdSense publisher ID, तो ये adsense पब्लिशर आईडी क्या है, तो आपको सबसे पहले जो अपना adsense के अंदर जाना है, तो आपको यहाँ पर जो कि अकाउंट पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे अकाउंट पे क्लिक कर लोगे तो यहाँ पर आपका सबसे ऊपर में जो है वो पब्लिशर आईडी आपका है। तो मैं थोड़ा सा ब्लर करके रखा हूँ, तो आप भी इसको थोड़ा सा इसको थोड़ा संभाल के रखना है, ठीक है। तो ऊपर पे जो पब्लिशर आईडी है तो आपको PUV से लेकर जो लास्ट के नंबर तक आपको कॉपी करना है, ठीक है। तो ऐसे करके आपको यहाँ से कॉपी कर देना है। तो कॉपी करके आपको ये जो पब्लिशर आईडी यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। तो मैंने जैसे पेस्ट किया तो यहाँ पर कुछ अटैचमेंट यहाँ पर कुछ मांग रहा है कि आपका आइडेंटिफिकेशन, आपका एड्रेस, जहाँ पर आपका जो एड्रेस लिखा हो लिख, लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि आधार कार्ड हो गया, जैसे कि आपका बैंक स्टेटमेंट, टेलीफोन बिल, आपका रेंट रिसिप्ट, जो भी है जहाँ पर आपका आइडेंटिटी होना चाहिए वही यहाँ पर लगा लगाना चाहिए। लेकिन आपको बता दूं कि वो जो फ़ोटो आप यहाँ पर अटैच कर रहे हो वो थोड़ा सा ब्लर नहीं होना चाहिए, आपका बहुत साफ़ होना चाहिए, जहाँ पर आपका एड्रेस बहुत आसान तरीके से देखना चाहिए, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, तो मेरे पास अभी जो है मैं दूसरे शहर पे रहता हूँ, तो वहीं का बैंक भी यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया था, तो वही बैंक का जो भी है मैं यहाँ पर डालने वाला हूँ, ठीक है। तो क्या होता है देखते हैं। तो सबसे पहले सबमिट एंड अटैचमेंट, तो हम लोग क्या करेंगे, चूज़ फाइल। तो हम लोग आप आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड जहाँ पर एड्रेस होगा तो वही आप डाल दीजिए, ठीक है, उससे भी हो जाएगा। तो मैं चूज़ फाइल पर क्लिक करा तो मेरा बैंक का एक स्टेटमेंट है वही यहाँ पर डाल देता हूँ, ये वाला बैंक बुक, ठीक है। तो बैंक बुक में क्या है कि मेरा मेरा एड्रेस भी है, मेरा जो नाम भी है, सब कुछ वहाँ पर है, ठीक है। तो आप ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद कुछ भी नहीं करना है, आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे मैंने सबमिट किया तो यहाँ पर मेरा जो है सबमिट हो गया है। तो यहाँ पर ऐसा लिखा रहा आ रहा कि your email has been sent, मैंने जो भी यहाँ पर से मेल किया था वो मेल सेंड हो गया है। तो आपको 24 घंटा वेट करना होगा कि आपका अप्रूव होता है या नहीं, ठीक है। तो दोस्तों कि लगभग दो से तीन मिनट के अंदर जो है मेरा एक रिप्लाई आया है adsense की तरफ से, ठीक है। तो देख सकते हैं ऊपर में एक adsense का तरफ से एक मैसेज आया है, लेकिन नीचे में आप देख सकते हैं कि जैसे कि इलेवन फिफ्टी फाइव, ठीक है, इलेवन फिफ्टी फाइव यानी कि उन्नीस मिनट अगो। तो मैंने थोड़ी देर के बाद देखा कि मेल ओपन करके कि जैसे मैंने वो सेंड किया था उसके दो तीन मिनट के अंदर मेरा एक, एक ये भी मेल आ गया कि यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि thank you for sending your proof of identity, ठीक है। तो वो लोग बहुत खुश है कि आपने जो भी आइडेंटिफिकेशन दिया है वो अप्रूव हो गया है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर जो कि adsense के अंदर आया और चेक किया तो देख सकते हैं जो ऊपर में एक टॉपअप सा आ रहा था जो कि एड्रेस वेरिफिकेशन वो भी नहीं है, और नीचे में देख सकते हैं यहाँ पर कुछ था वो भी यहाँ पर नहीं है। आ, ऐसे करके विदाउट पिन भी आप अपना adsense एड्रेस वेरिफिकेशन कर सकते हैं।